बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, my name is Fiaz Waheed. जो मेरा पहले चैनल चल रहा है उस पर टोटली कंटेंट नेक्स्ट मेरी कोशिश है कि प्रोग्रामिंग से रिलेटेड ही मैं अपलोड करूं, और जो जनरल वीडियोस होती हैं लाइक यूट्यूब से रिलेटेड हो गया, एआई से रिलेटेड या अर्निंग से रिलेटेड, उसके लिए एक अलग से Fiaz Waheed अर्नोलॉजी के नाम से मैंने एक चैनल क्रिएट किया है। आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मिल जाएगा और आई का जो आइकन है वहाँ पे भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। और आपकी 100% सपोर्ट की ज़रूरत है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना आपने नहीं भूलना।
Audio Jungle. Audio Jungle.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, my name is Fiaz Waheed. JavaScript problem solving को लेके यहाँ पे मैंने एक प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी है। अगर आप इसको विज़िट करेंगे तो आपको यहाँ पे बेशुमार प्रॉब्लम JavaScript को यूज़ करते हुए जो हमने सॉल्व किए हैं और जो मज़ीद हम सॉल्व करते जाएंगे वो यहाँ पे मैं ऐड करता जाऊँगा। आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। आज हमारे पास प्रॉब्लम क्या है जी? प्रॉब्लम ये है, अभी फ़िलहाल फंक्शन को लेके हम प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं, लेकिन मैंने लास्ट वीडियो में तीन डिफरेंट मेथड्स आपको बता दिए थे। आज की वीडियो में भी हम डिफरेंट मेथड्स को यूज़ करेंगे। बहरहाल प्रॉब्लम हमारे पास ये है, create a function that takes voltage and current and returns the calculated power. ठीक है, अब कैलकुलेटेड पावर, पावर को कैलकुलेट करने का जो फार्मूला है वो ये है कि आपने यहाँ पे जो वोल्टेज और करंट है इसको मल्टीप्लाई कर देना है, तो हमारे पास कैलकुलेटेड पावर कैलकुलेट होके आ जाएगी। अब इसको हमने किस तरीके से करना है, तीन मेथड हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। कौन कौन से? सबसे पहले वेरिएबल्स को यूज़ करते हैं, उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं फंक्शन को किस तरीके से यूज़ करना है, और लास्ट पे हम देखेंगे किस तरीके से हमने यूज़र से अगर तो हमने इनपुट लेनी है तो उसको हमने यूज़ करके किस तरीके से यहाँ पे इसको करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे मैं वेरिएबल्स के ज़रिए देखता हूँ कि किस तरीके से हमने इसको सॉल्व करना है। यहाँ पे वार का कीवर्ड यूज़ कर लें, कॉन्स यूज़ कर लें, लेट यूज़ कर लें। फ़र्ज़ कर दें मैं यहाँ पे लेट ले लेता हूँ। हमारे पास दो चीज़ें हैं, वोल्टेज एंड करंट। ठीक है जी, वोल्टेज के लिए वी ओ एल मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ और उसकी वैल्यू फ़र्ज़ करते हैं अभी फ़िलहाल टेन है, जो कि स्टैटिक अभी यहाँ पे वैल्यूज़ मैं ले रहा हूँ। और करंट के लिए मैं यहाँ पे वैल्यू ले लेता हूँ, फ़र्ज़ करते हैं ट्वेंटी है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास पावर कैलकुलेट होके आ जाएगी। यहाँ पे एक और वेरिएबल मैं ले लेता हूँ पावर के नाम से, और हम इसको यहाँ पे क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देते हैं। वोल्टेज को करंट से मल्टीप्लाई करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे इसको प्रिंट कर देते हैं document dot get element by ID. ID मैं यूज़ कर रहा हूँ डेमो के नाम से।
अब हो सकता है किसी के माइंड में आए कि ये हर प्रोग्राम में मैं क्यों यूज़ कर रहा हूँ, तो बेसिकली जस्ट इसका मकसद ये है कि हमने जो आउटपुट डिस्प्ले करवानी है वो पैराग्राफ की फॉर्म में करवानी है, हेडिंग के फॉर्म में करवानी है या किस फॉर्म में करवानी है। यहाँ पे डिव यूज़ कर रहा हूँ, अगर मैं यहाँ पे फ़र्ज़ करते हैं एच वन ले लेता हूँ तो अब देखिएगा कि हमारे पास जो आउटपुट आएगी वो हेडिंग की फॉर्म में आ जाएगी। ठीक है जी, यहाँ पे हम यूज़ कर लेते हैं inner H T M L is equal to, हमारे पास यहाँ पे जो वेरिएबल है वो हमने यहाँ पे प्रिंट करना है। ठीक है, आप यहाँ पे कोई भी स्ट्रिंग वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। मैं कोई स्ट्रिंग यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल सपोज मैं यहाँ पे राइट करता हूँ कैलकुलेटेड पावर इज़, ठीक है जी, इस तरीके से कॉलन, और साथ हमने यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे कंकेटिनेशन का हम ऑपरेटर यूज़ करेंगे। इसको हम करते हैं सेव। जैसे ही सेव करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे ये देखें कैलकुलेटेड पावर इज़ 200। अब यहाँ पे हेडिंग की फॉर्म में आपके सामने ये आउटपुट नज़र आ रही है। ठीक है, तो यहाँ पे आप जो भी एलिमेंट यूज़ करेंगे उसी फॉर्मेट में आपको यहाँ पे आउटपुट नज़र आ जाएगी। ये तो हो गया एक मेथड कि हमने अगर तो स्टैटिक डाटा यूज़ करना है, वेरिएबल्स को हम यूज़ कर रहे हैं, स्टैटिक वैल्यूज़ को यूज़ कर रहे हैं, तो किस तरीके से कैलकुलेशन करेंगे। अब हम चलते हैं फंक्शन की तरफ। मैं यहाँ पे एक फंक्शन लेता हूँ पावर के नाम से, और दो मैंने यहाँ पे वोल्टेज के लिए एक पैरामीटर ले लिया और एक पैरामीटर मैंने करंट के लिए ले लिया है। और यहाँ पे फंक्शन की बॉडी में हम रिटर्न करेंगे। मेन लॉजिक बेसिकली यहाँ पे होती है। तो ये वाला जो फार्मूला मैंने यहाँ पे राइट किया हुआ था इसको मैं यहाँ से करता हूँ कॉपी, रिटर्न में मैं इसको इस तरीके से पेस्ट कर देता हूँ और ये वाली जो तीन लाइनें हैं इनको मैं यहाँ से कर देता हूँ रिमूव। ठीक है जी, ये हमने लॉजिक राइट कर दी, ये हमारे पास फंक्शन आ चुका है विद टू डिफरेंट पैरामीटर्स। अब हमारे पास यहाँ पे document dot get element by I D dot inner H T M L is equal to calculated power is. अब यहाँ पे पहले वेरिएबल था, अब सिंपल क्या करेंगे, इसको हम फंक्शन के तौर पे ले लेंगे और यहाँ पे अब दो वैल्यूज देंगे Arguments के तौर पे। फ़र्ज़ करें एक वैल्यू 15 दे देता हूँ और एक वैल्यू मैं यहाँ पे 20 दे देता हूँ। जैसे इसको सेव करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे आंसर कैलकुलेटेड पावर आ जाएगा। ये हमारे पास कैलकुलेटेड पावर 300 यहाँ पे कैलकुलेट होके आ चुका है। अगर मैं वैल्यू इसकी चेंज करता हूँ तो अब हमारे पास इस तरीके से वैल्यू चेंज होती जाएगी। तो आप इस तरीके से अगर तो फंक्शन को यूज़ करते हैं तो आप इस तरीके से पावर को कैलकुलेट कर सकते हैं। हमारी जो प्रॉब्लम है उसके अकॉर्डिंग ये सॉल्यूशन कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, हमने एक फंक्शन को यूज़ करना था और हमने पावर को कैलकुलेट करना था। लेकिन नेक्स्ट जो थर्ड मेथड है कि अगर हमने यूज़र से इनपुट लेनी है तो किस तरीके से लेंगे उसको भी यहाँ पे डिस्कस करते हैं। ये जो फंक्शन की बॉडी है इसको मैं इसी तरीके से रहने देता हूँ। हम यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे एक वेरिएबल लूँगा मैं, वॉल के नाम से वोल्टेज के लिए। और यहाँ पे अब हम यूज़ करेंगे Prompt box, और इसके अंदर हम कोई भी मैसेज यहाँ पे लिख सकते हैं, एंटर वैल्यू ऑफ वोल्टेज। ठीक है जी, हम सबसे पहले यहाँ पे उससे वैल्यू ले लेंगे वोल्टेज की, इसी को मैं कॉपी करता हूँ। एक सेकंड वेरिएबल हम यहाँ पे लेंगे। सेकंड वेरिएबल मेरे पास यहाँ पे है करंट की वैल्यू है। इस तरीके से Prompt box में हम करंट की वैल्यू ले लेंगे, प्लीज़ एंटर या कुछ भी आप यहाँ पे राइट कर सकते हैं, एंटर वैल्यू ऑफ करंट। ये दो मेरे पास Prompt box आ चुके हैं, दो मेरे पास यहाँ पे वैल्यूज़ आ जाएंगी। वैल्यूज़ आने के बाद अब हमने क्या करना है, उसके बाद मेरे पास यहाँ पे लिखा है document dot get element by I D demo dot in H T M L is equal to calculated power is. अब यहाँ पे फंक्शन को हमने कॉल कर दिया है, ठीक है जी, फंक्शन को कॉल तो किया है, लेकिन अब हमने यहाँ पे वैल्यू को फिक्स नहीं करना, बल्कि यूज़र से वैल्यू लेनी है। पहली वैल्यू मेरे पास है ये वाला वेरिएबल है, और सेकंड वैल्यू मेरे पास कौन सी है, ये वाला वेरिएबल है। ठीक है जी, इसको हम जैसे ही सेव करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे एक Prompt box आ जाएगा, एंटर वैल्यू वोल्टेज, फर्ज करते हैं मैं टेन एंटर करता हूँ, अगेन एक Prompt box आएगा, एंटर वैल्यू ऑफ करंट, फर्ज करते हैं ट्वेंटी एंटर करता हूँ, तो मेरे पास यहाँ पे कैलकुलेटेड पावर इज टू हंड्रेड यहाँ पे कैलकुलेट होके आ जाएगी। अगेन इसको रिफ्रेश करते हैं, फर्ज करते हैं जी जो वोल्टेज की वैल्यू वो ट्वेंटी है और जो करंट की वैल्यू वो फोर्टी है। ट्वेंटी को फोर्टी से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, एट हंड्रेड। तो ये प्रॉपर हमारे पास जो प्रोग्राम है वर्क कर रहा है। तो इस तरीके से आप यूज़र से वैल्यू लेते हुए यूज़र से इनपुट लेके किस तरीके से कैलकुलेशन कर सकते हैं पावर को। उम्मीद करता हूं कि इस कॉन्सेप्ट की आपको समझ आ गई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और देखते हैं कि नेक्स्ट हमने कौन से प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। दुआ में याद रखा करें और चैनल जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।
Audio Jungle.